हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक और नए वीडियो में। आज के वीडियो का टॉपिक है gharauni आबादी जमीन को आप अपने नाम कैसे कराएं। जी हाँ दोस्तों, आबादी जमीन को आप अपने नाम करा सकते हैं। pradhanmantri swamitva yojana एक ऐसी योजना आई है जिसके बारे में हम आपको बताएंगे, तो बने रहें इस वीडियो में अंत तक और जानें कैसे आप आबादी जमीन को अपने नाम पर करा सकते हैं। साथ ही मेरे YouTube channel ASY update को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन मिलता रहे। अगर आप लोकल न्यूज़ चैनल पर देख रहे हैं तो फॉलो जरूर करें। तो इसे जानने से पहले आपको हम एक वीडियो दिखाना चाहेंगे, सिर्फ पाँच सेकंड का, ज़्यादा आपसे समय नहीं लेंगे। अब ये देखिए, हाइड करके दिखाने की प्रयास किया हूँ डेटा प्राइवेसी की वजह से। देख रहे हैं लड़ाई, यह क्यों हो रहा है? ऐसा नहीं है, देखिए लड़ाई कोई करना नहीं चाहता है, लेकिन ऐसी सिचुएशन में लोग लड़ते हैं। तो दरअसल आज़ादी के बाद आबादी क्षेत्रों के लिए हर ग्रामीण क्षेत्रों में एक आबादी ज़मीन निर्धारित किया गया था कि इसमें आबादी क्षेत्र बसेगी। तो उसमें किसी का नाम नहीं लिया गया था कि यह आपके नाम पर है, ये आपके नाम पर है। तो लोगों ने घर बना लिया, मकान बना लिया, रहने लगे, लेकिन आज तक उनके पास कागज़ नहीं है। अभी तक का ऐसा ही सिचुएशन है कि आबादी ज़मीन में जिसकी कब्जा है, जो कब्जे में है, वह उसी की ज़मीन मानी जाती थी। इसकी वजह से जो मजबूत लोग होते थे, एक आम इंसान को दबाकर उस ज़मीन को हड़प लेना या अपने कब्जे में ले लेना, इस तरह से होता था। तो बहुत सारे झगड़े चलते थे, केस मुकदमा इस तरह से चलता था। इसी को देखते हुए आप जानकर, सबसे पहले मैं एक चीज़ बता दूं कि आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि देश आज़ाद हुआ और आज 2022 तक में ऐसा अभी तक कोई प्रावधान पहले नहीं था, लेकिन अब अक्टूबर 2020 से इस योजना को लागू किया गया है। अब इस पे काम चल रहा है कि आबादी ज़मीन को आप अपने नाम पर करा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब आबादी ज़मीन को आप अपने नाम पर कैसे करा सकते हैं, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, इसके बारे में भी जान लीजिए। क्योंकि देखिए होता क्या था कि आबादी ज़मीन थी, अगर आबादी ज़मीन में किसी का नाम नहीं है, जिसका जहाँ पे मकान है उसका वहाँ पे कब्जा है, वो उसी का माना जाता था। तो होता क्या था कि अगर दूसरा कोई आप में कब्जा कर लिया तो इसका मतलब ज़मीन उसकी है। अब क्या होगा, अब हर व्यक्ति का जो जितने में कब्जा है, जिसका जितने में कब्जा है, जो जिनके कब्जे में जितने हिस्सेदार हैं, उनका नाम डिवाइड होगा और सबके नाम पर उस ज़मीन को कर दिया जाएगा। इसका प्रोसेस क्या है, इसके प्रोसेस के बारे में हम आपको बताते हैं। इसके प्रोसेस में क्या है कि देखिए, अब देखिए ड्रोन, ये ड्रोन कैमरे से जो आबादी क्षेत्र की ज़मीन है उसे माप किया जाएगा, माप किया जाएगा। और माप करने का प्रोसेस क्या होगा, माप करने के लिए देखिए, ये देखिए अभी ये प्रोसेस चल रहा है। जैसे जिसकी जितनी ज़मीन है, जिसकी जितने में कब्जा है, वहाँ पे जो है ड्रोन कैमरे से व्यूज़ लिया जाएगा और जिसका जितना एरिया है उससे आधार कार्ड, मोबाइल नंबर, उससे डेटा लेके उस ज़मीन को उनके नाम पर कर दिया जाएगा। तो यह बहुत जगह पे हो गया है। लेखपाल जो आपके लोकल लेखपाल हैं, जो आपके क्षेत्र के लेखपाल हैं, वो इसको काम को कर रहे हैं। अगर आपके नाम पर आपकी आबादी वाली ज़मीन हो गई है तो आप उसे देख लें, आपके पास एक मोबाइल पर लिंक जाएगा, उससे आप ओपन करके अपनी gharauni संख्या या gharauni संख्या जानने के लिए आप क्या करेंगे, उस आबादी का खतौनी संख्या डालेंगे तो उसमें आपका नाम आ जाएगा, तो उसे आप देख सकते हैं। अगर आपका आबादी का ज़मीन आपके पास आपके नाम पर अभी नहीं हुआ है तो आप अपने लेखपाल से मिल सकते हैं और उनसे इसके बारे में जान सकते हैं। ये यूपी में, पूरी यूपी के हर डिस्ट्रिक्ट में यह योजना लागू की गई है। आप अपने लेखपाल से समझ लीजिए कि हमारी आबादी की ज़मीन आप हमारे नाम पर हुई है कि नहीं हुई है। नहीं हुई है तो उससे आप, उनसे आप ऑब्जेक्शन ले सकते हैं, एक एप्लीकेशन दे सकते हैं, तो इसके प्रोसेस में कार्य किया जाएगा। और इसका एक और फ़ायदा होगा कि अभी तक आबादी क्षेत्रों में मकान आप कितना भी बड़ा बना लीजिए, लेकिन उसकी वैल्यू नहीं होती थी। वैल्यू इन द सेंस कि आप, आपको उस पर कोई लोन नहीं मिलता था, कोई वरासत नहीं हो पाता था, लेकिन अब इस पर होम लोन मिल सकता है, इसका वसीयत हो सकता है और इसे लीगल डॉक्यूमेंट में रखा जाएगा। ये रजिस्ट्रार में, रजिस्टर्ड ऑफिस में आपके, आपके नाम की ज़मीन का डेटा रहेगा। जैसे अभी तक आबादी ज़मीन की कोई डेटा नहीं रहती थी, केवल खसरा खतौनी आपकी खेती की ज़मीन है तो उसकी डेटा रहती थी, लेकिन अब इसका भी डेटा रहेगा और विवाद जो है कम हो जाएगा। पहले विवाद इन सब चीज़ों के लिए, क्योंकि किसी के पर्टिकुलर नाम पर है नहीं, जिसकी जिस जितना कब्जा है वो उसका है। अब क्या है कि सबके नाम पर हो जाएगा तो एक फाइनल हो जाएगा कि इनके नाम पर इतनी ज़मीन है, इनका इतना कब्जा है। अगर कोई ज़्यादा कब्जा करता है तो प्रशासन उनसे छुड़वा सकता है, उस ज़मीन किसका कम हो रहा है इसमें डिवाइड किया जाएगा। साथ ही अभी तक क्या होता था कि जब ग्रामीण क्षेत्रों में, खासकर आबादी क्षेत्रों में लड़ाई झगड़े हो जाते थे ज़मीन को लेकर, तो लेखपाल की इसमें जिम्मेदारी नहीं बन पाती थी, क्योंकि ऐसा कुछ सिस्टम ही नहीं बना था कि किसकी कितनी ज़मीन है। अब क्या होगा, अब जब सबका डेटा हो जाएगा तो इसमें लेखपाल की ज़िम्मेदारी होगी कि आम झगड़े को सुलझाएँ। साथ ही इसमें आपको होम लोन भी मिल सकता है। और दूसरी चीज़, आपत्ति, एक और टॉपिक पे हम बात करें तो इसमें आप अगर कोई प्रॉब्लम है, अगर जैसे मान लीजिए आपकी ज़मीन जितने में कब्जा उससे ज़्यादा किसी दूसरे को लेखपाल ने लिख दिया या आपकी ज़मीन की ज़मीन उसके हिस्से में लिखा गया, तो उसमें कम से कम पंद्रह दिन में आप आपत्ति दर्ज कर सकते हैं, अधिकतम चालीस दिन में आपत्ति दर्ज कर सकते हैं, जिससे आप उससे सहूलियत पा सकते हैं और जो भी संशोधन होगा संशोधन किया जा सकेगा। साथ ही इसी के साथ जय हिंद, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।